हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है अमित कुमार और मैं आपके लिए लेके आया हूं आज Blood Relation की सेकंड क्लास। तो गाइज मैं आपको बता दूं कि आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है, जिसमें हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। तो बता दूं आपको कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए शुरू से लेके एंड तक देखना ना भूलें, ताकि कोई भी क्वेश्चन आपसे मिस ना हो। आज के सेशन का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन दिया गया है, यदि P पति है Q का और R माता है S और Q की, तो R का सॉरी R से P का क्या संबंध है, आपको ये बताना है। इसमें आपको चार ऑप्शन दिए हैं। फर्स्ट ऑप्शन है मदर, सेकंड ऑप्शन है सिस्टर, थर्ड ऑप्शन है आंट यानी कि मौसी, एंड लास्ट ऑप्शन आपको दिया है मदर इन लॉ यानी कि सास। तो जल्दी से जिस किसी को भी इसका सही आंसर पता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकता है। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। क्वेश्चन था यदि P पति है Q का, P पति है Q का और R माता है S और Q की, S और Q की माता है, यहां पर S और Q की माता है R। आपसे पूछ रहा है तो R से P का संबंध क्या है, R से संबंध पूछ रहा है P का, तो मतलब P R का क्या लगता है, रिलेशन बताना है, R P का क्या लगता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि mother, option number A mother. Sorry, इस क्वेश्चन का सही आंसर डी रहेगा, क्योंकि यहां पर जो Q है वो इसकी बेटी है और ये P और Q आपस में हस्बैंड वाइफ होंगे, ठीक है। तो इसका सही आंसर रहेगा मदर इन लॉ यानी कि सास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने ये रहा। P और Q भाई हैं, P और Q यानी कि दोनों के जेंडर यहां पर क्लियर है, P और Q आपस में भाई हैं। R और S बहनें हैं, R और S बहनें हैं। P का पुत्र S, मतलब यहां पर P का पुत्र दिया गया है S, और P और S आपस में बहनें हैं। P का पुत्र S का भाई है, S का भाई है, P का पुत्र यहां पर इसका पुत्र होगा P का, जो कि S का भाई है, और S और R आपस में दोनों बहनें हैं।
क्यू तथा आर में क्या रिश्ता है ये पूछ रहा है आपसे। क्यू तथा आर में क्या रिश्ता है, इन दोनों में क्या रिश्ता है आपको ये बताना है। क्वेश्चन में पी और एस, पी और क्यू दोनों आपस में भाई हैं, तो आपको बताना है कि पी और सॉरी आर और क्यू में क्या संबंध है। यहां पर क्यू का संबंध होना चाहिए था, क्यू का संबंध आर से क्या है, क्यू का रिश्ता, तो इसका सही आंसर रहेगा चाचा यानी कि uncle, option number A. Option number A इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन आपके सामने है कि ए एक पुस्तक पढ़ता है, ए एक पुस्तक पढ़ता है और जानता है कि उस पुस्तक के लेखक के नाम से वह परिचित है। सी का चाचा लेखक बी है, सी का चाचा, तो ये सी बना लेते हैं, इसका यहां पर फादर आ जाएगा और ये आ गया इसका चाचा जो कि बताया गया है लेखक है। सी का चाचा लेखक बी है, ए की पुत्री सी है, ए की पुत्री सी है, तो ए की पुत्री आ गई सी, तो ए यहां भी आ सकता है, इसकी मदर भी हो सकती है, लेकिन फिलहाल यहां रख लेते हैं। किस प्रकार ए से बी संबंधित है, किस प्रकार ए से बी संबंधित है। ब्रदर ए से संबंधित बोल रहा है तो ब्रदर, सेकंड ऑप्शन है सिस्टर, थर्ड ऑप्शन है फादर। फादर तो होगा नहीं क्योंकि फादर सेम जनरेशन में नहीं आएगा, अंकल भी नहीं आएगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ब्रदर, क्योंकि जेंडर यहां पर क्लियर है, जेंडर यहां पर क्लियर है, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन आपके सामने है कि ए की माता बी की बहन है, तो ए की जो माता होगी यहां पर, ए की माता बी की बहन है। आगे बोल रहा है और उसकी पुत्री सी, और उसकी पुत्री, किसकी पुत्री की बात कर रहा है ये? देखो ए की माता बी की बहन है, ए की जो माता है वो बी की बहन है, और उसकी पुत्री यानी कि इसकी माता की जो पुत्री है सी 21 वर्ष की है, इसकी आयु देके रखी है 21 वर्ष।
आगे बोल रहा है कि बी किस प्रकार सी से संबंधित है, बी किस प्रकार सी से संबंधित है ये बोल रहा है। तो यहाँ पर बी का जेंडर क्लियर नहीं है, मामा अंकल दिया हुआ है फर्स्ट ऑप्शन में, सेकंड ऑप्शन दिया है मैटरनल अंकल यानी कि मातृवंश मामा, सेकंड थर्ड ऑप्शन है भतीजी और लास्ट ऑप्शन है पुत्री। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता लग गया जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि इसका सही आंसर क्या रहेगा। आपको बताना है बी किस प्रकार संबंधित है सी से, ये बताना है, ना कि सी का संबंध बताना है बी से। तो मदर का भाई है यानी कि मातृवंश मामा मैटरनल अंक, अंकल कहलाएगा ये, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन है कि ए बी का भाई है, इसमें ए को बोल दिया गया है कि ए जो है वो बी का भाई है, सी ए की मान है, मान नहीं यहां पर मां आएगा, सी ए की मां है, डी सी का पिता है, अब डी आ गया सी का पिता यहां पर, एफ ए का पुत्र है, एफ जो है वो ए का पुत्र है। आगे आपसे पूछ रहा है कि ये बताइए कि एफ का डी से क्या संबंध है, एफ का डी से क्या संबंध है आपको बताना है। चार ऑप्शन गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है पुत्र, पुत्र तो होगा ही नहीं। सेकंड ऑप्शन है ग्रैंडसन, तो ग्रैंडसन भी नहीं होगा, फोर्थ जनरेशन में चला गया है क्वेश्चन ये। थर्ड ऑप्शन आपके सामने है ग्रेट ग्रैंडसन, ये हो सकता है। लास्ट ऑप्शन है ग्रैंड डॉटर, तो ग्रैंड डॉटर भी नहीं होगा क्योंकि यहां पर तो इसका जेंडर क्लियर है हमें, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C grand sorry great grandson, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन दिया गया है कि ए डी का भाई है, क्वेश्चन में जो है वो ए डी का भाई है, ए डी का भाई है। आगे बोल रहा है डी बी का पिता है, डी जो है वो बी का पिता है, बी और सी बहनें हैं, बी और सी आपस में बहनें हैं दोनों। ये ये बताइए कि सी का ए से क्या संबंध है, सी का ए से क्या संबंध है आपको ये बताना है।
देखो यहाँ पर बी और सी दोनों बेटियाँ हैं डी की, तो यहाँ पर सी का संबंध ए से बताना है कि ए से क्या है। चलिए ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है कजन, चचेरी बहन तो होगा नहीं क्योंकि सेम जनरेशन में नहीं है। सेकंड ऑप्शन है भतीजी, तो सी का ए से संबंध बोल रहा है तो ये भी हो सकता है। चाची तो होगा ही नहीं, चाची हो ही नहीं सकता क्योंकि यहाँ पर जेंडर क्लियर है। नेफ्यू भतीजा, भतीजा सही होगा, क्यों सॉरी भतीजा भी नहीं हो सकता इस क्वेश्चन का क्योंकि जेंडर क्लियर है यहाँ पर भी, तो भतीजी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। सी का ए से क्या संबंध है, भतीजी, बिल्कुल सही आंसर रहेगा इसका ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं क्या दिया गया क्वेश्चन में। क्वेश्चन आपके सामने है कि एक्स और वाई ए की संतान है, मतलब कि ए की संतानें हैं एक्स और वाई, ये आपको दे के रखा है इसने, लेकिन जेंडर क्लियर नहीं है अब इनके। आगे बोल रहा है कि ए एक्स का पिता है, ए जो है वो एक्स का पिता है, मतलब यहाँ पर ए का जेंडर क्लियर हो गया, परंतु वाई उसका पुत्र नहीं है, वाई पुत्र नहीं है तो पुत्री होगी, वाई का जेंडर भी यहाँ से क्लियर हो रहा है। आगे दे के रखा है कि वाई का ए से क्या रिश्ता है, वाई का रिश्ता बोल रहा है ए के साथ, तो ये तो इसकी बेटी हुई, ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Option number D इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 है, यदि ए बी का भाई है, ए जो है वो भाई है बी का, आगे दे के रखा है कि सी ए की मां है, सी आगे यहां पर ए की मां, डी सी का पिता है, डी आगे यहां पर सी का पिता, आगे बोल रहा है और ई बी का पुत्र है, ई आ गया बी का पुत्र, तो बताइए कि ई का ए से क्या संबंध है। ई का संबंध बताना है ए के साथ, ई का संबंध बताना है ए के साथ कि ई ए का क्या लगता है। ऑप्शन आपके सामने है, चचेरा भाई होगा नहीं क्योंकि सेम जनरेशन में नहीं है, भतीजा सेकंड ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन अंकल है, लास्ट ऑप्शन है ग्रैंडसन, ये भी नहीं हो सकता है। तो जिस किसी को पता है इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर सी में क्या होगा, जल्दी से कमेंट करके बता सकता है, क्योंकि क्वेश्चन में पूछा है कि ई का ए से क्या रिश्ता है। तो चलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि भतीजा।
क्योंकि अंकल तब होता ना जब आपसे ए का रिलेशन सी के साथ पूछा होता, ए का रिलेशन सी के साथ पूछा होता तो इसका सही आंसर चाचा हो जाता। लेकिन क्वेश्चन में यहाँ ई का ए से रिलेशन पूछ रहा है तो इसका सही आंसर रहेगा भतीजा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 29, 29 क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। नीचे दिए गए कथनों के आधार पर यह ज्ञात कीजिए कि पी का चाचा कौन है। मतलब आपको वो कथन ज्ञात करना है जिसमें पी का चाचा दिया होगा। चार आपके सामने कथन दिए हैं, चलिए देखते हैं। पहला क्या है? पहला कथन है कि के जे का भाई है, के जे का भाई है, ये आपको दे के रखा है। एम के की बहन है, एम के की बहन है। पी एन का भाई है, पी एन का भाई है। पी और एन की बात नहीं, इसलिए इस लाइन को भी छोड़ देते हैं। आगे देखो, एन जे की पुत्री है, एन आगे यहां पर जे की पुत्री, और जो लाइन छोड़ी थी कि पी एन का भाई है वो यहां आ जाएगा, पी आ गया एन का भाई। अब आपको बताना है क्या है कि पी का चाचा कौन है। तो पी का चाचा देखेंगे हम तो यहां पर के ही है, क्योंकि <clears throat> जे तो या तो इसकी मदर है या तो इसका फादर है। रही एम की बात, तो एम इसकी <clears throat> बुआ हो सकती है, ठीक है, या फिर मौसी हो सकती है। तो इसका सही आंसर रहेगा के, यानी कि option number A. Option number A इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 क्या दिया गया आपके सामने। यदि हैशटैग एट द रेट का भाई है, हैश, हैशटैग क्या है, एट द रेट का भाई है। आगे बोला है not equal at the rate की पुत्री है, एट द रेट की पुत्री आगे यहां पर not equal. Dollar sign hashtag की बहन है, ये आ गया डॉलर साइन जो कि हैशटैग की बहन है, और एंड हैशटैग का भाई है, हैशटैग का भाई आ गया यहां पर एंड। तो एंड का अंकल कौन है, हैशटैग का भाई। यहां पर क्वेश्चन में थोड़ी सी मिस्टेक लग रही है, यहां आपका नोट इक्वल होना चाहिए था, नोट इक्वल होना चाहिए था क्वेश्चन में।
आप पूछता तो इसका सही आंसर आपका हैशटैग हो जाता। चलिए देखते हैं, बिल्कुल सही है, इसका आंसर यहाँ पर हैशटैग है, ऑप्शन बी से यहाँ पर, तो इसका सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाता फिर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31 देखते हैं। 31 में क्या देके रखा है, ए और बी बहनें हैं। क्वेश्चन में ए और बी आपस में दो बहनें हैं। डी माता है ए की, डी माता है ए की, बी की एक पुत्री है सी, बी की एक पुत्री आगे यहां पर सी, तो एफ से विवाहित है, जो एफ से विवाहित है। आपको बताना है कि ए का पति, सॉरी ये भी गिवन ही आपको, ए का पति जी है, ए का पति जी है, गिवन है क्वेश्चन में, तो सी का डी से क्या रिलेशन है आपको ये बताना है। सी का डी से क्या रिलेशन है आपको बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है आपके सामने कजन, ये तो होगा नहीं। सेकंड ऑप्शन है भतीजी, भतीजा, भतीजा भी नहीं हो सकता क्योंकि बात तीन जनरेशन की हो रही है। आंटी यानी कि मौसी, ये भी नहीं होगा। सिस्टर इन लॉ साली, ये भी ऑप्शन गलत लग रहा है, ऑप्शन में मिस्टेक लग रही है क्वेश्चन में, ऑप्शन में मिस्टेक लग रही है <clears throat> क्योंकि सी का रिलेशन यहां पूछ रहा है डी के साथ, सी का रिलेशन पूछ रहा है तो मुसेरी बहन तो हो ही नहीं सकता है, तो इस क्वेश्चन में डाउट लग रहा थोड़ा सा, इसका सही आंसर ये नहीं हो सकता। ठीक है, इस क्वेश्चन को देखा जाएगा बाद में, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32 देखते हैं। क्वेश्चन क्या देके रखा है। क्वेश्चन है कि आर और एस भाई है, आर और एस भाई है, आर और एस आपस में भाई है, क्वेश्चन में देके रखा है। एक्स वाई की बहन है, एक्स जो है वो वाई की बहन है और एक्स आर की माता है, एक्स जो है वो आर की माता है, ये क्वेश्चन में देके रखा है। एक्स वाई की बहन है, वाई की बहन आ गई एक्स, वाई का एस के साथ क्या संबंध है, वाई का संबंध बताना है आपको एस के साथ। वाई एस से किस प्रकार संबंधित है। फर्स्ट ऑप्शन है मामा, हो सकता है। सेकंड ऑप्शन है ब्रदर, ब्रदर तो होगा नहीं। मदर भी नहीं होगा क्योंकि मदर इसकी एक्स है। फादर पिता भी नहीं होगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अंकल, यानी कि ऑप्शन नंबर ए।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33 देखते हैं। क्वेश्चन क्या दे के रखा है। क्वेश्चन आपके सामने ये है कि यदि ए बी का भाई हो, यदि ए बी का भाई हो, यहाँ गिवन है आपके पास कि ए जो है वो बी का भाई है, सी ए की माँ हो, सी आगे यहाँ पर ए की माँ, आगे बोल रहा है कि डी सी का पिता हो, डी सी का पिता हो, बी डी की नातिन हो, बी डी की नातिन हो, नातिन मतलब ग्रैंड डॉटर, डी की ग्रैंड डॉटर हो, बी डी की नातिन हो, ये दे के रखा है आपको, मतलब इसका जेंडर भी क्लियर हो गया यहाँ से। तो बी का एफ से क्या रिश्ता होगा जो ए का पुत्र है। आपको बोल रहा है कि ए का पुत्र यानी कि यहाँ पर आपका एफ आ गया, आपको बताना है कि बी का एफ से क्या रिश्ता होगा। बी का रिश्ता बताना है एफ से, जो ए का पुत्र है, मतलब एफ की बात कर रहा है यहाँ पर, एफ जो है वो ए का पुत्र है। आपको बताना है कि बी का एफ से क्या रिश्ता है। चलिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन फर्स्ट है बुआ, हो सकता है, कजन चचेरी बहन होगा नहीं क्योंकि सेम जनरेशन की बात नहीं हो रही है। ग्रैंड, अ, यहाँ पर ये गलत लिख दिया, ग्रैंड मदर होना चाहिए था, दादी कर दिया फिर, ठीक है, <clears throat> ये भी नहीं होगा आपका। थर्ड ऑप्शन है भतीजी, ये भी नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसके फादर की बहन जो होगी वो इसकी बुआ लगेगी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34 देखते हैं। क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि ए बी का भाई है, ए भाई है यहां पर बी का, सी ए की मां है। क्वेश्चन में दे के रखा है कि सी जो है वो ए की मां है, बी डी की पोती है, बी डी की पोती है, यानी कि ग्रैंड डॉटर की बात कर रहा है ये। तो वो कब पॉसिबल है, जब सी का पिता आएगा यहां पर डी, क्योंकि बी डी की पोती है, बी का जेंडर भी यहां से क्लियर हो गया।
तथा एफ ए का बेटा है, एफ आ गया यहां पर ए का बेटा, तो एफ का डी से क्या रिश्ता है? एफ का डी से क्या रिश्ता है आपको ये बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है ग्रैंड सन यानी कि पोता, सेकंड ऑप्शन है भतीजा, थर्ड ऑप्शन है चाचा और लास्ट ऑप्शन है ग्रेट ग्रैंडसन, ग्रेट ग्रैंडसन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ग्रेट ग्रैंडसन यानी कि ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35 देखते हैं। क्वेश्चन आपके सामने ये है कि ए बी का पुत्र है, ए है पुत्र बी का, बी और सी बहनें हैं, बी और सी आपस में दोनों बहनें हैं, इनके जेंडर आपको दे दिए गए हैं। ई सी की माता है, ई सी की माता है, इट मीन्स वो बी की भी माता ही होगी। आगे दे के रखा है यदि डी ई का पुत्र है, डी जो है वो ई का पुत्र है, तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? चार कथन आपको दे के रखे, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। चलिए देखते हैं पहला क्या दे के रखा है इसने, डी ए का मामा है, डी ए का मामा है, बिल्कुल सही है, पहला तो सही है, ठीक है। आपको यही बताना था कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। आगे अगले भी देख लेते हैं कि ई बी का भाई है, ई और बी आपस में भाई तो है नहीं, ये तो गलत ही होगा। नेक्स्ट देखो डी ए का ममेरा भाई है, डी और ई आपस में मेरे भाई तो हो गए नहीं, ये भी गलत है क्योंकि सेम जनरेशन में नहीं है। लास्ट ऑप्शन है कि बी और डी भाई है, ये भी गलत है क्योंकि बी तो बहन है ना इसकी, दोनों भाई तो है नहीं, तो इसका कथन पहला सही हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36 देखते हैं। इसमें देके रखा है कि पी टी का पिता है, पी यहां पर पिता है टी का। आगे बोल रहा है कि टी एम की पुत्री है, टी जो है वो एम की पुत्री है। कब पॉसिबल है? जब पी और एम आपस में हस्बैंड वाइफ होंगे। आगे बोल रहा है कि एम के की पुत्री है, एम जो है वो के की पुत्री है। पी का के से क्या संबंध है? पी का संबंध बताना है के के साथ। चार ऑप्शन आपके सामने है। फर्स्ट है पिता, पिता तो होगा ही नहीं, फादर इन लॉ इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ससुर।
सन इन लॉ, पी का के से क्या रिश्ता है? हाँ ये बिल्कुल सही है, इसका सही आंसर बी नहीं डी रहेगा, क्योंकि यहाँ पर के का संबंध पूछा होता पी से तो फादर इन लॉ होता, ठीक है। यहाँ पर पी का आपको संबंध बताना था के से, तो इसका सन इन लॉ ही रहेगा सही आंसर, यानी कि दामाद। चलिए next question, question number 37 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 37 आपके सामने ये रहा। ए और बी भाई हैं, मतलब दोनों के जेंडर यहाँ क्लियर है कि ए और बी आपस में भाई हैं। ई पुत्री है एफ की, ई पुत्री है एफ की, एफ पत्नी है बी की। एफ आ गई यहाँ पर पत्नी बी की, मतलब ये दोनों आपस में हस्बैंड वाइफ है। अब ई पुत्री है एफ की, ये दे के रखा है, यहाँ पर ई का जेंडर भी आपको क्लियर है। आपको बोल रहा है आगे कि बी की, आगे बोल रहा है कि ई का ए से क्या संबंध है। ई का संबंध बताना है आपको ए के साथ, कि ई का संबंध ए के साथ क्या है। ऑप्शन आपके सामने चार गिवन है। पहला है बहन, बहन तो होगा ही नहीं। सेकंड ऑप्शन है डॉटर, तो डॉटर तो एक ही है ही नहीं है, ये भी गलत हो जाएगा। सिस्टर इन लॉ ये भी नहीं होगा, भाभी तो है ही नहीं। लास्ट थर्ड ऑप्शन बच गया, तो वही इसका सही आंसर होगा भतीजी। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन ये है कि एम और एफ एक विवाहित दंपति है, मतलब दोनों आपस में ये एक विवाहित जोड़ा है एम और एफ, लेकिन ये पता नहीं कि इसमें पति कौन सा है पत्नी कौन सी है। आगे बोल रहा है कि ए और बी बहनें हैं, ए और बी बहनें हैं, ए एफ की बहन है, ए जो है वो एफ की बहन है, ये दे के रखा है इसने। और ए और बी भी बहनें हैं, मतलब यहाँ बी भी इसी की बहन आ जाएगी। आगे बोल रहा है कि बी एम, बी एम की क्या लगती है, बी एम की क्या लगती है ये बोल रहा है, तो वो बहन ही लगेगी क्योंकि सेम जनरेशन में है, तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए बहन। चलिए next question, sister in law यहाँ पर गलत दे के रखा है, नहीं ये सही हो सकता है क्योंकि यहाँ पर ये दोनों आपस में हस्बैंड एंड वाइफ है, जेंडर क्लियर नहीं थे, जेंडर इनके क्लियर नहीं थे, इसलिए इसका आंसर जज करना मुश्किल है। इसका बी बिल्कुल सही आंसर नहीं बोल सकते हम कि इसका सही आंसर बी ही रहेगा। इन केस ये सोचो कि ये आपका, इसका जेंडर, मतलब मेल ये होता फीमेल ये होती तो इसका आंसर ये नहीं हो सकता था, फिर ए इसका सही आंसर होता। तो उस क्वेश्चन के हिसाब से देखा जाए तो इसका सही आंसर बी ही रहेगा फिलहाल तो।
चलिए next question, question number 39। Question number 39 दिया गया है कि यदि ए माता है बी, ए माता है डी की, यहां पर ए जो है वो माता है डी की, बी बेटा नहीं है, यहां पर बोला गया है कि बी बेटा नहीं है। यदि ए माता है डी की, बी बेटा नहीं है, किसका, सी का, सी पति है डी का, सी पति है डी का, ये आपको दे के रखा है, दोनों आपस में हस्बैंड वाइफ है। बी की आगे बोल रहा है कि बी बेटा नहीं है सी का, बेटा नहीं है तो बेटी होगी फिर ये। आगे बोल रहा था कि सी पिता है डी का, सॉरी क्वेश्चन में थोड़ी सी मिस्टेक कर दी है मैंने, दोबारा से देख लो इस क्वेश्चन को क्या करेंगे। यहां पर क्वेश्चन आपके सामने था कि ए माता है डी की और बी बेटा नहीं है सी का, और सी पिता है डी का, सी पिता था डी का, मतलब यहां पर सी आपका यहां आ जाएगा, ये दोनों आपस में हस्बैंड वाइफ होंगे। आगे बोल रहा था कि बी बेटा नहीं है सी का, बी बेटा नहीं है तो बेटी होगी, फिर बी यहां पर बेटी आ जाएगी सी की। डी बहन है बी की, यहां पर डी बहन आ गई है बी की, तो आपको बताना है कि ए का बी से क्या संबंध है, ए का संबंध बताना है बी से। ऑप्शन आपके सामने है मदर पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन है ब्रदर, ब्रदर तो हो ही नहीं सकता, स्टेप सन ये भी नहीं होगा, सिस्टर भी नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा, यानी कि माता। आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन नंबर 40 दे के रखा है कि ए और बी क्रमशः भाई और बहन है, मतलब यहां पर ए भाई होगा, बी इसकी बहन होगी। आगे बोल रहा है कि सी पिता है ए का, सी पिता है ए का, डी बहन है सी की, डी बहन आ जाएगी यहां पर सी की, और ई मां है डी की, ई आ जाएगी मां यहां पर डी की, तो बी क्या लगती है ई की, बी क्या लगती है ई की, ये बोल रहा है, मतलब आपको बी का रिलेशन बताना है ई के साथ। पहला आपके पास ऑप्शन है ग्रैंड डॉटर, सेकंड ऑप्शन है ग्रेट ग्रैंड डॉटर, ये तो होगा ही नहीं क्योंकि तीन जनरेशन की बात हो रही है। थर्ड ऑप्शन है बुआ, ये भी नहीं होगा। लास्ट ऑप्शन है पुत्री डॉटर, ये भी नहीं होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
फोर्टी क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो आज के सेशन में आपके लिए इतने ही क्वेश्चन लेके आया था। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।